नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल UPSC Mania पर। तो आज हम इस वीडियो में पत्र लेखन के जितने भी प्रकार हैं उसको देखेंगे, क्योंकि हम दोस्तों जानते हैं कि UPPCS Mains और RO ARO Mains में जो है ये पत्र लेखन जो है पूछा जाता है। उसमें या तो जो है आपका प्रारूप पूछा जाता है, मतलब एक उदाहरण दे के आपको उसके प्रारूप, जो भी उसका प्रारूप होता है उसके अकॉर्डिंग लिखना होता है, या फिर उसकी परिभाषा पूछ लेते हैं, या फिर उसमें उसमें जो है क्या अंतर होता है। कोई मतलब मान लीजिए जैसे इसमें पांच पत्र लेखन के बारे में मैं जो है डिस्कस करूंगा, तो उसमें उन दोनों में क्या अंतर होता है। तो ये सब ये सब चीज़ें जो है एक तरीके से इस प्रकार के क्वेश्चन पीसीएस Mains में और RO ARO Mains में जो है पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं जो पत्र लेखन के अलग अलग जो है, जो कह सकते हैं कि जो प्रारूप हैं और जो प्रकार हैं और उसकी क्या परिभाषा है, विशेषताएं क्या हैं, वो सब जो है हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखिएगा और इससे आपको काफ़ी लाभ होने वाला दोस्तों। और जो ये सोर्स अगर हम बात करें तो जो एस कुमार की जो पब्लिकेशन की बुक है जो कि काफ़ी ऑथेंटिक मानी जाती है और इसका जो प्रारूप है वो भी बिल्कुल सही है। आप इसका उपयोग जो है अपने परीक्षाओं में कर सकते हैं। आप सभी जानते होंगे दोस्तों कि एस कुमार जो बुक आती है वो काफ़ी ऑथेंटिक मानी जाती है, तो वहीं से जो है मैंने ये सोर्स लिया हुआ है। तो आइए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों सबसे पहला जो पत्र है वो है शासकीय पत्र, जिसे हम जो है सरकारी पत्र भी कहा जाता है। दोस्तों ये होता क्या है, पहली बात तो इसकी हम परिभाषा देखते हैं। तो परिभाषा क्या है दोस्तों इसकी, कि ऐसा मतलब आलेखन जो मतलब जिसका औपचारिक प्रारूप होता है और एक पद से दूसरे पद को, यहाँ पर देखिए आप इसकी डेफिनेशन, एक पद से दूसरे पद को किसी शासकीय नीतियों, निर्णयों, आदेशों, निर्देशों या सूचनाओं इत्यादि के सापेक्षिक पत्र व्यवहार किया जाता है। ठीक है, मतलब एक तरीके से ये जो है फॉर्मल जो है इसका कह सकते हैं कि स्ट्रक्चर होता है और मेनली जो है कोई जो है डिसीजन अगर जो है और या फिर कोई निर्देश देना है या फिर कोई सूचना, कोई नोटिस जो है अगर जो है देना है शासकीय तरीके से, वो जो है उसको जो है एक शासकीय पत्र के प्रारूप में लिखा जाता है। दोस्तों जो है इसकी विशेषताएं अगर हम बात करें तो जो है इसका उद्गम जो है कहाँ से मतलब जो है ये भेजा जाता है। दोस्तों ये जो है शासकीय पद से होता है, मतलब जो शासकीय पद होते हैं, मतलब जैसे मान लीजिए कोई भी आ, मतलब किसी भी विभाग में कोई मतलब पद है तो वहाँ से मेनली जो है ये जो है इसका उद्गम होता है। ठीक है, मतलब यहाँ से इसका जो है भेजा जाता है। और गंतव्य मतलब कहाँ ये भेजा जाता है, मतलब किस जगह जो है ये भेजा जाता है दोस्तों, तो वो भी जैसे मैंने बताया कि एक अन्य शासकीय पद से दूसरे मतलब शासकीय पद को जो है ये जो मेनली जो है प्रेषित किया जाता है। और इसका अगर हम संचालन की बात करें दोस्तों, ये द्विआयामी होता है। ठीक है, जैसे कि कनिष्ठ से वरिष्ठ मतलब सीनियर से जूनियर और जूनियर से सीनियर, दोनों के मतलब एक तरीके से भेजा, मतलब ये द्विआयामी होता है। ठीक है, मतलब दोनों तरफ जो है ये भेजा जा सकता है, मतलब एक जूनियर अपने सीनियर को भेज सकता है और एक सीनियर अपने जूनियर को भेज सकता है। और अगर हम इसके विषय वस्तु की बात करें तो दोस्तों ये विषय वस्तु इसकी क्या होती है, जैसा कि हमने पहले बताया कि सूचना हो गया, आदेश हो गया, निर्देश हो गया, ये सब चीज़ें मेनली जो है एक तरीके से इसके माध्यम से भेजी जाती हैं, ठीक है। मतलब एक तरीके से उसको आ, मतलब पहुंचाया जाता है। और अगर इसकी हम भाषा की बात करें दोस्तों, तो भाषा जो है ये जो है बिल्कुल मतलब सटीक होती है, सारगर्भित होती है और औपचारिक होती है, बिल्कुल मतलब फॉर्मल तरीके से होता है। और इसमें मतलब पर्सनल इमोशन, मतलब कोई व्यक्तिगत भाव का कोई स्थान नहीं होता है। तो ये भाषा का आपको ध्यान देना है जब भी आप कोई मतलब शासकीय पत्र लिख रहे हैं। और अगर इसकी हम शैली की बात करें दोस्तों, तो ये तटस्थ भाव से अन्य पुरुष शैली में लिखा, मतलब कि न्यूट्रल तरीके से और थर्ड पर्सन को एक तरीके से संबोधित करते हुए लिखा जाता है, तो इसकी ये शैली होती है। और अगर हम इसके प्रारूप की बात करें दोस्तों, तो प्रारूप देखिए कैसा होता है। जैसा कि हमने बताया कि बिल्कुल औपचारिक होता है और मतलब जो जो विभाग होता है वहीं से मेनली जो है ये मतलब निकलता है। और मतलब एक तरीके से देखें तो जो हमने बताया कि जो भी चीज़ें सूचना वगैरह दिया जाता है तो उसका भी प्रारूप आगे देखेंगे, उसका प्रारूप होता क्या दोस्तों। अगर हम संबोधन की बात करें, क्या संबोधन में कौन-कौन शब्द उपयोग होते हैं, तो जैसे दोस्तों इसमें महोदय से जो है मेनली इसकी शुरुआत होती है। महोदय से जो है इसको आ, मतलब डिनोट किया जाता है, शुरुआत किया जाता है, ठीक है, सामान्यतः अगर हम बात करें। और उसको अगर समापन मतलब कि एंड में क्या लिखा जाता है, तो दोस्तों समापन में हमेशा जो है आदर सूचक शब्दों का यूज़ किया जाता है, ठीक है। मतलब माफ़ करिएगा, आदर सूचक शब्दों का जो है कदापि मतलब कि कह सकते हैं कि उपयोग नहीं किया जाता है। मेनली फॉर्मली, जैसे जैसे फॉर्मली होता है, जो भी उनका मतलब पद रहेगा उसके हिसाब से उनको दिया जाता है, मतलब उसको समापन किया जाता है, ठीक है। और अन्य कोई अगर इसकी हम विशेषताओं की बात करें दोस्तों, दोस्तों ये जो है हमने बताया कि सरकारी गजट में हम इसका जो है प्रकाशन होता है, ठीक है, हमेशा मतलब ये मैंडेटरी होता है कि सरकारी गजट में इसका प्रकाशन हो, ठीक है। जैसा कि बताया कि ये फॉर्मल लेटर है, मतलब शासकीय पत्र है, तो इसीलिए हमेशा मतलब इसको सरकारी गजट में मतलब इसे प्रकाशित करना मतलब मैंडेटरी हो जाता है, ठीक है। दोस्तों अगर हम अब बात करते हैं इसके प्रारूप की, तो यहाँ पर आप प्रारूप देख सकते हैं कि शुरुआत करते हैं प्रेषक से। तो प्रेषक मतलब जो पत्र भेजता है, तो पहले उसका नाम लिखेंगे, फिर पदनाम लिखेंगे और मतलब जो शासकीय पता है, जो भी विभाग का पता होता है जहाँ पे वो ऑफिस है एक्चुअली में, वो चीज़ लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे पत्रांक लिखते हैं, जो भी संख्या होती है उस पत्र की, और उसके बाद सेवा में लिखेंगे, मतलब जिसको हम लिख रहे हैं, ठीक है, पद उनका लिखेंगे और शासकीय पता लिखेंगे। फिर अनुभाग मतलब नंबर जो भी लिखे होगा उसको लिखेंगे, फिर दिनांक और स्थान, मतलब इसी प्रकार बिल्कुल लिखना है, इससे मतलब इतर आपको नहीं लिखना है। फिर विषय लिखना है, किस विषय में आप जो है अर्थ मतलब जो भी आप, माफ़ करिए, जो आप, आप शासकीय पत्र जो है लिख रहे हैं उसका विषय क्या है, ठीक है। तो इस प्रकार कुछ आप अपना विषय लिखेंगे और लास्ट में के संदर्भ में मतलब ऐसा लिखेंगे, ठीक है। मतलब कि जैसे मान लीजिए आपको कोई चीज़ बतानी है तो वो आप जो है किस संदर्भ में बाद में ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। फिर महोदय शुरू करें, जैसा हमने बताया कि शुरुआत ऐसे ही करते हैं। फिर जो है उपर्युक्त विषय में निर्देश हुआ है कि इस प्रकार जो है आप शुरुआत करेंगे और अंत में आप जो है तत्काल प्रभाव से उक्त का अनुपालन सुनिश्चित करें। जैसा कि हमने बताया था कि कोई आदेश देना होता है या फिर कोई नोटिस जो है जारी करना होता है तो वो इस प्रकार दिया जाता है। और अगर कोई संलग्नक होता है तो वो चीज़ आपको यहाँ मेंशन करनी होती है। फिर लास्ट में आपको भवदीय फिर अपने हस्ताक्षर और नाम और पदनाम, ठीक है, ये आप जो है इस तरह लिखेंगे। और अगर कोई मतलब जैसे जिस भी विभाग को मान लीजिए एक से ज़्यादा ज़्यादा विभाग को आपको वो भेजना है तो आप यहाँ पर जो है यहाँ पर उस विभाग का नाम लिख लिख देंगे कि मतलब ये प्रतिलिपियाँ इन विभाग को जो है दी जाती हैं, ठीक है। और उसके बाद आज्ञा से, ठीक है, फिर हस्ताक्षर और नाम पदनाम, ठीक है। तो ये जो है इस प्रकार आप इसको लिख सकते हैं। और यहाँ पर माफ़ करिएगा, जो भवदीय दोस्तों हस्ताक्षर जो है हमेशा मतलब अपना मतलब नहीं रहेगा, यहाँ पर नाम और पदनाम ये जो है जिसको आप भेज रहे हैं उनका होगा, ठीक है। तो और यहाँ पर देखिए अब हम दोस्तों हैं अगला आते हैं अर्धशासकीय पत्र पे या फिर अर्ध सरकारी पत्र पे। अर्धशासकीय पत्र क्या होता है दोस्तों, ये भी जो है एक तरीके से मतलब देखिए यहाँ पर क्या है, इसको हम पढ़ते हैं इसकी डेफिनेशन। दोस्तों ये आलेखन का आलेखन प्रारूप होता है, मतलब ये पत्र जिसे शासकीय कार्य व्यवहारों के लिए विभिन्न अधिकारियों अथवा किसी अशासकीय व्यक्ति के मध्य व्यक्तिगत स्तर पर विचार विमर्श इत्यादि होत हेतु प्रेषित किया जाता है। मतलब ये जो है मतलब औपचारिक रूप से मतलब शासकीय रूप से और अशासकीय मतलब कोई अगर आपको विचार विमर्श करना है तो उसके लिए भी जो है ये अर्ध अर्ध सरकारी पत्र जो है जारी किया जाता है। इसकी अगर हम विशेषता की बात करें दोस्तों, ये किसी अधिकारी के स्तर पर होता है, ठीक है, मतलब ये उद्गम होता है, इसका ओरिजिन होता है और गंतव्य कहाँ पर भेजा जाता है तो ये भी जैसा कि हमने बताया किसी अधिकारी या व्यक्ति को जो है मेनली जाता है और प्रायः जो है ये मेनली एक अधिकारी से दूसरे अधिकारी या व्यक्ति के स्तर पर जो है मेनली प्रेषित किया जाता है। और इसके अगर हम संचालन की बात करें दोस्तों, संचालन जो है जैसा कि हमने बताया कि द्विआयामी होता है, मतलब एक अधिकारी से दूसरे अधिकारी और दूसरे अधिकारी से मतलब ऐसे इस प्रकार जो है आपस में द्विआयामी होता है, दोनों तरफ जो है भेजा जा सकता है। और इसके विषय वस्तु की अगर हम बात करें तो मेनली जो है इसमें जैसे शासकीय कार्य व्यवहार से जुड़ी जो भी जो भी चीज़ें होती है, जैसे सूचनाएँ हो गया, नोटिस हो गया, ऑर्डर देना है या फिर कोई निर्देश डायरेक्शन जारी करना है, ये सब चीज़ें मेनली इसमें दिया जाता है। और विभिन्न विषयों पर अधिकारियों के मध्य गोपनीय मामलों में जैसे विचार विमर्श करना हो गया, वार्ता प्रक्रिया हो गया, ध्यानाकर्षण होना हो गया या बैठक हो गया, मतलब कोई मीटिंग होना होता है, तो वो सब चीज़ें मतलब एक तरीके से अर्धशासकीय पत्र के माध्यम से की जाती हैं। अगर हम इसके भाषा की बात करें तो भाषा जो है दोस्तों हमेशा मैत्री और आत्मीय भाव में लिखा जाता है। जो शासकीय पत्र है वो औपचारिक भाषा में लिखा जाता है, तटस्थ या अन्य पुरुष को एक तरीके से होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये जो है मेनली मैत्री भाव से मतलब काफ़ी फ्रेंडली नेचर में लिखा जाता है, मतलब इतना भी फ्रेंडली नेचर नहीं आपको शासकीय स्तर पर भेज रहे हैं, लेकिन मतलब इस प्रकार जैसे आप जो है इसमें क्या क्या शब्दों का उपयोग कर सकते हैं, कौन सी भाषा होती है, जैसे अपेक्षा हो गया, अपेक्षित हो गया, अनुरोध हो गया, निवेदन हो गया, ससम्मान, आदर, सादर, इन सब शब्द शब्दावलियों का जो है आपको प्रयोग करना है जब आप अर्धशासकीय पत्र लिखते हैं। और अगर हम इसमें शैली की बात करें तो दोस्तों ये एक वचन, और जो है उत्तम पुरुष मतलब फर्स्ट पर्सन को डिनोट करते हुए, क्योंकि आप किसी से विचार विमर्श कर रहे हैं तो आप उनसे बात करेंगे। आपको जो है ऐसा नहीं कि सभी को मतलब एक तरीके से आप डिनोट कर रहे हैं, तो आप मतलब पर्सन टू पर्सन, तो उत्तम पुरुष हमेशा फर्स्ट पर्सन का यूज़ किया जाता है, जैसे मैं आपसे, इस तरह जो है मतलब होता है, ठीक है। और इसके प्रारूप बात का प्रारूप जो है दोस्तों जैसे औपचारिक का होता है, थोड़ा बहुत होता है, थोड़ा अंतर होता है, अभी हम इसको आगे देखेंगे क्या होता है। और संबोधन में जैसा हमने बताया कि प्रिय का श्री हो गया या महोदय, इस प्रकार का जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये चीज़ आप औपचारिक में नहीं यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि हमने बताया था। अब दोस्तों थोड़ा सा शासकीय पत्र और अर्धशासकीय पत्र में क्या अंतर होता है ये हम देख, दोस्तों यहाँ पे एक और इन्फॉर्मेशन है कि दोस्तों इसके उसका समापन होगा वो हमेशा जैसा कि हमने बताया कि मतलब जैसे ये अर्धशासकीय पत्र तो आप हमेशा सादर, ससम्मान या फिर मतलब कोई आदर सूचक शब्दों का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। और कोई अन्य अगर इसकी क्या विशेषताएं हैं कि व्यक्तिगत होने के कारण यह पत्र सदैव प्रेषित ही खोलता है। जैसा कि हमने बताया कि जो शासकीय पत्र है वो जो है विभाग का मतलब जो भी आदमी है आप मतलब उसको आप कोई भी ओपन कर सकता है, लेकिन जो ये अर्धशासकीय पत्र है जिसको आप भेज रहे हैं, क्योंकि हमने बताया कि ये गोपनीय रूप से भेजा जाता है, विचार विमर्श करने के लिए भेजा जाता है, तो जिसको भेजेंगे वही सिर्फ इसको ओपन कर सकता है। तो ये आप एक इसकी जो है एक कर सकते हैं कि विशेषता है। विशेषता लिखने के लिए आए तो ये सब चीज़ें आप लिख सकते हैं, जैसे कहाँ से उद्गम होता है, कहाँ से कहाँ गंतव्य होता है, भाषा कैसी होती है, या विषय वस्तु क्या है, या फिर कोई अन्य जो है चीज़ें हैं, या समापन कैसे कर रहे हैं, शुरुआत कैसे कर रहे हैं, सब चीज़ें आप विशेषताओं में लिख सकते हैं। अब दोनों में क्या अंतर होता है वो हम देख लेते हैं। देखिए उद्गम की बात की हमने, जैसे उद्गम कहाँ से इसका शुरुआत होती है तो पद से होता है, किसी पद से कोई भी पोस्ट होती है वहाँ शुरू होता है। और ये हमेशा, और अगर हम उसी स्थान पे अर्धशासकीय पत्र की बात करें तो अधिकारी या व्यक्ति के स्तर पे होता है, मतलब कोई पर्सन से भी हो सकता है या कोई पद से हो सकता है, ठीक है। और दूसरा अगर हम इससे संचालन की बात करें किस प्रकार इसका ट्रांसमिशन होता है, तो ये पद से पद को प्रेषित किया जाता है। जैसा हमने बताया कि ये द्विआयामी होता है। उसी प्रकार जो है ये समान स्तर के मतलब क्या कह सकते हैं, जैसे इसमें बताया पद से पद को, जैसे इसमें मतलब कि आप जूनियर से सीनियर और सीनियर से जूनियर कर सकते हैं। लेकिन जो है जो आपका ये अर्धशासकीय पत्र है ये हमेशा समान स्तर के अधिकारी ही जो है अपना करते हैं, ठीक है। या फिर कोई अशासकीय व्यक्ति जो है ऐसे आपस में ये एक्सचेंज करता है, उसका ट्रांसमिशन होता है। तो हमेशा मतलब समान स्तर, मतलब जैसे कोई भी सेम, जैसे मान लीजिए लेखपाल है तो लेखपाल अपने इस तरह, या कोई मतलब जो मतलब कह सकते हैं कि जो जो जिलाधिकारी हैं वो कोई जिलाधिकारी से मतलब कोई विचार विमर्श कर रहे हैं, दूसरे जिला से कोऑर्डिनेट करना होता है, तो वहाँ पर इसका जो है अर्धशासकीय पत्र जो है इस प्रकार लिखा जाता है, ठीक है। अगर हम विषय वस्तु की बात करें दोनों में क्या अंतर है, दोस्तों ये जो है आपका जो शासकीय पत्र है, ये मेनली प्रयोजन क्या होता है, मेनली जो है शासकीय प्रयोजन तथा औपचारिक पदीय दायित्वों की पूर्ति के, जैसा कि बताया सूचना देना, कोई डायरेक्शन देना या फिर कोई जो है ऑर्डर देना, तो वहाँ पर जो है हमेशा एक कह सकते हैं औपचारिक तरीके से होता है। और ये जो है आपका अर्धशासकीय पत्र उसी स्थान पर क्या होता है, ये ध्यानाकर्षण, विचार विमर्श या फिर गोपनीय मामलों के वार्ता से संदर्भित होता है, ठीक है। और अगर हम भाषा शैली की बात करें दोनों में क्या अंतर है, तो उन्होंने बताया दोस्तों जैसे कि जो औपचारिक भाषा मतलब इसमें मेनली यूज़ होती है और अन्य पुरुष हमेशा मतलब थर्ड पर्सन को तटस्थ भाव से, न्यूट्रल भाव से आपको मतलब मेनली जो प्लेन इन्फॉर्मेशन है वो आपको ट्रांसमिट करनी है, सिंपल और कुछ नहीं। और व्यक्तिगत भावों का इसमें कोई जगह नहीं होती है, ठीक है। और उसी उसी जगह जो अर्धशासकीय पत्र है दोस्तों वो मेनली जो है व्यक्तिगत या मैत्री भाव से होता है, जैसा कि हमने पहले भी बताया, तो मतलब इसमें आत्मीय ढंग से फर्स्ट पर्सन को डिनोट करते हुए आप मतलब, मतलब मैन टू मैन आप बात कर रहे हैं, आप किसी से विचार विमर्श कर रहे हैं, तो वहाँ पर इसकी भाषा शैली इस प्रकार होती है। और अगर हम प्रेषित की बात करें, मतलब जिसको आप भेज रहे हैं पत्र को, प्रेषित कार्यालय या नियत प्राधिकारी खोलता है, या फिर जो कार्यालय है वो खोलता है, या फिर कोई अधिकारी है मतलब वो खोलता है, ठीक है। लेकिन जो ये आपका अर्धशासकीय पत्र है, जैसा कि हमने बताया कि व्यक्तिगत हो सकता है, तो जिसको आप जो है भेजेंगे वही सदैव इसको मतलब ओपन कर सकता है और कोई इसको ओपन नहीं करेगा। और अगर दोस्तों इसके हम प्रारूप की बात करें तो ये कुछ इस प्रकार होता है, थोड़ा सा उसमें अंतर होता है। यहाँ पर जो है आप संख्या लिखेंगे, यहाँ विभाग लिखेंगे, यहाँ अनुभाग और यहाँ दिनांक और यहाँ स्थान, ठीक है। मतलब जो भी आपका अनुभाग है जो भेज रहा है प्रेषक, ठीक है। फिर अपना नाम और पदनाम, ठीक है। यहाँ पर जो है अपने विभाग की मुहर लगेगी, ठीक है। और यहाँ पर विषय होगा, किस विषय में आप जो है कोई विचार विमर्श करना चाह रहे हैं, या फिर कोई अपनी बात कहना चाह रहे हैं, या फिर कोई सलाह लेना चाह रहे हैं, ठीक है, या फिर गोपनीय तरीके से बातों को जो है शेयर कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप विषय लिखेंगे इस प्रकार। और अगर जो है फिर यहाँ पे देखिए, जैसा कि हमने बताया कि जो है हमेशा आदर मतलब आत्मीय भाव से उसको प्रयोग करते हैं, तो प्रिय श्री या महोदय इस प्रकार जो है शब्दों का आप यूज़ कर सकते हैं। फिर जो है अपना पत्र मतलब शुरू करेंगे। फिर संलग्नक जो भी आपने अगर कुछ ऐसा कोई डॉक्यूमेंट अटैच करना है तो वो आप यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भावनिष्ठ हस्ताक्षर नाम, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर प्रेषित का नाम होगा और उनका पदनाम और शासकीय पता। तो ये इस प्रकार देख सकते हैं दोस्तों कि जो है अर्धशासकीय पत्र और ये शासकीय पत्र का जो प्रारूप है, देखिए इसमें क्या है, और इस प्रकार देखिए यहाँ पर ये इसका प्रारूप है दोस्तों, और देखिए यहाँ पर इसका प्रारूप है अर्धशासकीय पत्र का प्रारूप, ठीक है। तो अब थोड़ा सा इसमें अंतर होता है, तो ये आप ध्यान दीजिएगा जब आप पत्र लिखिएगा। देखिए दोस्तों तीसरे पत्र की ओर हम बढ़ते हैं।
परिपत्र, परिपत्र मतलब क्या होता है दोस्तों? परिपत्र जो है पत्र पत्र आलेखन का ऐसा रूप होता है जिसके द्वारा समान सूचना, निर्देश, अनुदेश इत्यादि सभी संबंधित अथवा अधीनस्थ अधिकारियों को विभिन्न कार्यों के संदर्भ में प्रतिलिपियों के माध्यम से प्रेषित किया जाता है। मतलब समझे आप, जैसे कोई समान सूचना है, सबको मतलब एक समान सूचना पहुंचाना है या निर्देश देना है, अनुदेश देना है, या फिर ऐसा कुछ होगा, वो अपने मतलब अपने मतलब जो संबंधित होंगे अधिकारी या फिर अधीनस्थ मतलब कोई सबॉर्डिनेट आपका अधिकारी है तो उसको जो है आप अपने विभिन्न कार्यों के लिए ये परिपत्र जो है प्रतिलिपियों के माध्यम से जो है एक तरीके से भेजा जाता है। अगर हम इसके विशेषता की बात करें दोस्तों तो शुरुआत देखिए क्या है कि जैसे जो इसका उद्गम कहाँ से होता है, उद्गम जो मतलब कहाँ से इसका शुरुआत होती है और किस प्रकार इसका संचालन होता है, ठीक है। दोस्तों ये उद्गम जो है हमेशा जो है सदैव एक पद अधिकारी के स्तर से उद्गमित होता है, मतलब उसका जो है ओरिजिन होता है और जो है अनेक गंतव्यों तक प्रेषित किया जाता है, मतलब कई कह सकते हैं कि सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स को जो है मेनली इसको भेजा जाता है। अर्थात इसका प्रेषक एक होता है, किंतु यह सब एक साथ कई प्रेषितियों तक पहुँचता है। मतलब जो इसका ओरिजिन होगा वो एक लोगों का होगा, लेकिन ये कई लोगों को जा सकता है। मतलब आप सेम जो है अपने उसको और जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनको कई लोगों को जो है इसको भेजा जाता है, ठीक है। मतलब आप एक किसी अधिकारी, जैसे उसमें था जो शासकीय पत्र और अर्धशासकीय पत्र था, मतलब एक किसी पर्सन को, एक किसी अधिकारी को भेज रहे हैं, लेकिन ये कई लोगों को भेजा जाता है। तो ये एक तरीके से परिपत्र और मतलब शासकीय और अर्धशासकीय पत्र में अंतर आप देख सकते हैं। और इसका संचालन दोस्तों ये एक आयामी होता है अथवा द्विआयामी भी होता है, मतलब दोनों हो सकता है। लेकिन जो आपका शासकीय पत्र था दोस्तों वो जो है द्विआयामी था, मतलब दोनों तरफ जो है जा, जा सकता है, मतलब ये एक आयामी भी हो सकता है, ठीक है। और इसका जो दोस्तों जो विषय वस्तु की अगर हम बात करें तो दोस्तों विषय वस्तु जो है मेनली जो है अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर इसकी विषय वस्तु किसी शासकीय कार्य व्यवहार से जुड़ी होती है, मतलब कोई डिपार्टमेंटल अगर इंफॉर्मेशन है उसको, ठीक है। और इसका प्रारूप जो है जिस पत्र पर आधारित होता है उसके ही विषय वस्तु को भी ग्रहण कर लेता है, ठीक है। और जहाँ शासकीय पत्र पदीय दायित्वों के निर्वहन के लिए भेजा जाता है, वहीं अर्धशासकीय पत्र परिपत्र जो है यथानुरूप विभिन्न मामलों से संदर्भित होता है। इसके अन्य प्रारूप भी मूल प्रारूप की विषय वस्तु से जुड़े होते हैं। मतलब प्रारूप में भी शासकीय और अर्धशासकीय पत्र मतलब प्रारूप ये परिपत्र होता है, ठीक है, माफ़ करिएगा, मतलब परिपत्र में जो है दोस्तों शासकीय और अर्धशासकीय पत्र होता है, ठीक है। तो ये मतलब मेनली बताने की ज़रूरत है इसमें, और बाकी चीज़ें हैं वो आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और इसका अगर हम दोस्तों भाषा शैली की बात करें तो भाषा शैली दोस्तों जो है इसकी परिपत्र की कोई अपनी कोई भाषा शैली नहीं होती है, बल्कि इस पत्र को जिस प्रारूप में भेजा जाता है यह उसी के भाषाई और शैलीगत वैशिष्ट्य को धारण कर लेता है। मतलब जिस मतलब जिस प्रारूप में भेजा जाता है उसी प्रारूप में मतलब उसी की भाषा में जो है वो हो जाता है। मतलब आप अगर डिफरेंट पर्पज़ से भेज रहे हैं तो उस पर्पज़ से उसका जो है भाषा होगी। मतलब ऐसा कोई सेट सेट मतलब वो नहीं, जैसा कि हमने देखा कि शासकीय में जो है हमेशा अन्य पुरुष और या फिर जो अर्धशासकीय है उसमें उत्तम पुरुष में भेजा जाता है, तो उसमें ऐसी कोई भाषा शैली नहीं है। और इसमें कोई अगर अन्य की बात करें तो दोस्तों दोस्तों जो परिपत्र होता है, अगर हम इसकी बात करें तो उसको हम सर्कुलर भी कहते हैं, ठीक है। और मतलब इसका क्या होता है कि समान विषय से जुड़ी सूचनाओं को एक से अधिक व्यक्तियों को भेजने से है। मतलब कोई अगर समान मतलब कि कोई सूचना है और उसको एक से अधिक लोगों को भेजना होता है तो वहाँ पर जो है ये परिपत्र भेजा जाता है। तो इसको हम सर्कुलर भी कहते हैं, सर्कुलर कहते हैं, सर्कुलर जारी हुआ है, तो वही है ये परिपत्र। अगर इसका हम दोस्तों प्रारूप की बात करें तो प्रारूप कुछ इस प्रकार है। यहाँ पर आप संख्या लिखेंगे, यहाँ पर आप जो प्रेषक जो भेजता है उसका नाम, पदनाम, शासकीय पता, फिर सेवा में समस्त पद, ठीक है, जिसको आप भेज रहे हैं समस्त पदों का नाम लिखेंगे आप यहाँ पर, फिर उनका शासकीय पता भी लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों अनुभाग लिखेंगे, यहाँ पे कौन सा अनुभाग है उसका नंबर लिखेंगे, फिर दिनांक और स्थान लिखेंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे विषय लिखेंगे, किस संदर्भ में आप परिपत्र जो है भेज रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे उपरोक्त विषय के संदर्भ में निर्देश करना है, ये इस तरह आप लिखेंगे, ठीक है। फिर उक्त सूचना तत्काल प्रभाव से उपलब्ध कराएं, मतलब इस प्रकार जो है आप इसका इसका अंत करेंगे। और उसके बाद संलग्नक, कोई अगर संलग्नक है तो आप यहाँ पे संलग्नक उसका मेंशन करेंगे, ये सब चीज़ें हैं। और भवदीय, यहाँ पर भवदीय, यहाँ पर आप दोस्तों अपना हस्ताक्षर करेंगे और नाम और पदनाम। उसके बाद यहाँ पर प्रतिलिपि निम्न को सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्यवाही हेतु प्रेषित। उसके बाद यहाँ पर कोई अगर जिस जिस विभाग को आपको भेजना है तो यहाँ पर उस विभाग का मेंशन कर देंगे आप यहीं पर, ठीक है, कि ये विभाग है। जैसे ये जो है रेवेन्यू डिपार्टमेंट हो गया, यहाँ पर आप लेबर डिपार्टमेंट हो गया, आप इसको मेंशन कर देंगे इन इन जगहों पर यह प्रतिलिपि भेजी जाए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप आज्ञा से लिखेंगे जिसको आप भेज रहे हैं, ठीक है, उनका हस्ताक्षर यहाँ पर होना चाहिए। फिर नाम और पदनाम, ठीक है, जिनको आप भेज रहे हैं। और फिर दोस्तों अगर हम अर्धशासकीय परिपत्र की बात करें तो जिसे जैसे हम वहाँ पे अर्धशासकीय पत्र था तो वहाँ पर क्या था कि यहाँ पर मुहर लगती थी, यहाँ पर देखिए मुहर लगेगी, यहाँ पर संख्या, यहाँ पर विभाग, फिर अनुभाग, दिनांक और स्थान, फिर यहाँ पर अपना नाम मतलब जो भी भेजा भेज रहा है और पद, फिर यहाँ पर विषय आएगा, फिर विषय मतलब जो भी होगा आप वहाँ पर मेंशन करेंगे। फिर प्रिय श्री महोदय, जैसा कि हमने बताया था कि अर्धशासकीय पत्र मतलब आत्मीय भाव इसमें प्रकट होता है, तो इसीलिए हमेशा प्रिय श्री महोदय का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर अपना आप शुरुआत करेंगे कि उपरोक्त विषय में के संदर्भ में आपसे आग्रह है कि कृपया अपने पूर्व पत्र व्यवहार संख्या मतलब इस प्रकार ऐसा संदर्भ ग्रहण करें, मतलब आप ऐसा कुछ लिखेंगे, ठीक है। फिर लास्ट में देखिए ससम्मान लिखेंगे आप, मतलब क्योंकि आप मतलब अर्धशासकीय पत्र मतलब इसमें भावनात्मक शैली का इस्तेमाल होता है। और संलग्नक मतलब कोई अगर हो, फिर उसके बाद भावनिष्ठ, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर उनका नाम और मतलब हस्ताक्षर उनका नाम, उसके बाद समस्त जितने पद होंगे और उनका पता, ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अब दोस्तों आते हैं कार्यालय आदेश पर। कार्यालय आदेश क्या है दोस्तों, इसमें देख लेते हैं। कार्यालय आदेश दोस्तों शासकीय पत्र व्यवहार का वह रूप होता है, ये शासकीय पत्र व्यवहार का रूप होता है, ठीक है, जिसके माध्यम से किसी कार्यालय अथवा सरकारी संस्थान अथवा व्यापारिक संस्थान अथवा व्यापारिक संस्थान, देखिए यहाँ पर दो बार लिख लिख उठा है व्यापारिक संस्थान, तो उसको आप एक बार मानिएगा। एक वरिष्ठ अधिकारी अपने अधीनस्थ प्राधिकारियों कर्मचारियों को विभिन्न सेवा संबंध जैसे मामलों में, जैसे कि अवकाश स्वीकृति, अनुशासनात्मक मामले या किसी प्रकार से अपील अथवा प्रत्यावेदन पर लिए गए किसी निर्णय को प्रशासकीय दृष्टिकोण से अनिवार्य अनुपालन जारी करते हैं। जैसा कि हमने बताया दोस्तों कि जो ये आपका कार्यालय आदेश होता है, जैसे आपने कोई भी लीव का एप्लीकेशन डाला है तो आपको उसका स्वीकृति मिलना या फिर कोई अनुशासनात्मक कार्यवाही हो रही है आप पे, तो वो इस प्रकार जो है जो है ये कार्यालय आदेश लिखा जाता है और मेनली ये शासकीय पत्र व्यवहार होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। सरकारी और व्यापारिक संस्थान दोनों मतलब इसमें लिखा होता है, जैसे मतलब प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में भी जो है ये इसका मतलब रूप यूज़ होता है। और इसका अगर हम प्रारूप की बात करें तो देखिए पहले तो विभाग लिखेंगे यहाँ पर आप, फिर अनुभाग आएगा, फिर संख्या आएगी और फिर दिनांक और स्थान, फिर कार्यालय आदेश यहाँ पर लिखेंगे आप, फिर यहाँ पर देखिए श्री, शुरुआत करेंगे श्री को, फिर उसके बाद आदेशित किया जाता है। जैसे आपका अगर कोई भी चीज़ लीव वगैरह और या फिर आप जो है कोई भी डिसिप्लिनरी एक्शन लेना होता है तो उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखेंगे तत्काल प्रभाव से उक्त का अनुपालन सुनिश्चित करें, फिर हस्ताक्षर, अपना नाम और पदनाम लिखेंगे, फिर प्रतिलिपि निम्न को सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्यवाही हेतु प्रेषित। फिर जितने मान लीजिए किसी मतलब एक से ज़्यादा विभाग को अगर आप भेज रहे हैं कोई भी सूचना है या फिर कोई मतलब ऐसी चीज़ है जो भी सभी को मतलब एक तरीके से अवकाश मान लीजिए आप कर रहे हैं तो मतलब वहाँ पर आप ऐसा मेंशन कर सकते हैं विभागों का नाम। और फिर लास्ट में आज्ञा से जिसको आप जिस मतलब जिसका आप जिसको आप भेज रहे हैं, जिसके लिए भेज रहे हैं, मतलब उनका हस्ताक्षर, नाम और पदनाम ये नीचे होगा, ठीक है, तो आप ध्यान दीजिएगा। दोस्तों हम आखिरी जो पत्र व्यवहार है उस पर देखेंगे क्या है विज्ञप्ति या अधिसूचना। इसकी डेफिनेशन देखते हैं क्या है। लोक विषयक महत्वपूर्ण मामलों, शासकीय निर्णयों, सूचनाओं एवं अन्य सांविधिक आदेशों को सर्वसाधारण के सूचनार्थ राज्य के गजट में विज्ञप्ति के रूप में प्रकाशित किया जाता है। विज्ञप्ति को अधिसूचना भी कहा जाता है। सक्षम अधिकारियों के निर्णय, शासन के वैधानिक क्रियाकलापों या अन्य सूचनाओं का विज्ञप्ति के रूप में सरकारी गजट में प्रकाशन अनिवार्य होता है, ठीक है। मतलब कोई अधिकारी का निर्णय निर्णय है या शासन के वैधानिक क्रियाकलाप हैं या कोई अन्य सूचना है तो वो विज्ञप्ति के रूप में सरकारी गजट में प्रकाशित अनिवार्य होता है। मतलब ये मैंडेटरी होता है कि सरकारी गजट में इसको इसको जो है मतलब इस तरीके से प्रेषित किया जाए। देखिए इसमें क्या क्या होता है वो हम आपको बताते हैं। ये देखिए पहले तो इसके दो प्रकार होते हैं। पहला क्या है, प्रशासनिक, जिसको हम एग्जीक्यूटिव कहते हैं, और दूसरा दोस्तों क्या है, सांविधिक, मतलब स्टैट्यूटरी, मतलब इसके दो प्रारूप होते हैं, ठीक है। और इसमें देखिए क्या क्या होता है, विविध प्रशासनिक कार्य के परिप्रेक्ष्य में, मतलब कोई प्रशासनिक कार्य है तो उसके परिप्रेक्ष्य में, जैसे कि आपका स्थानांतरण हो गया, ट्रांसफ़र हो गया, रिक्तियाँ मतलब कहीं अगर पद खाली है, या फिर पदोन्नति मतलब आपका प्रमोशन हुआ है तो वहाँ पर इसको मतलब जो ये आपका अधिसूचना है, विज्ञप्ति है जारी होती है, या फिर मतलब यहाँ पर फिर हस्ताक्षर। और यहाँ पर जो दोस्तों जो हस्ताक्षर होता है अगर हम बात करें तो जो है विभाग के सर्वोच्च अधिकारी का होता है, क्योंकि आपका ट्रांसफ़र हो रहा है, या फिर जो है कहीं रिक्तियाँ हैं मतलब इतने पद खाली हैं, ठीक है, या फिर मतलब बताना है कि ये चीज़ें यहाँ पर मतलब होने वाली हैं, या फिर मतलब आपका प्रमोशन है, तो ये सब चीज़ें जो सर्वोच्च अधिकारी होगा वही मतलब उसमें साइन करता है, तभी आपका जो है एक तरीके से प्रमोशन होता है। और अगर हम बात करते हैं स्टैट्यूटरी की बात करें, मतलब जो सांविधिक जो अधिसूचना या विज्ञप्ति होती है, तो मतलब मेनली जो दोस्तों वो नीतिगत पहलुओं के संदर्भ में होती है, मतलब कोई नीति है सरकार की तो उसके पहलुओं पे होती है। और इसमें जो जो हस्ताक्षर तो दोस्तों होता है वो मेनली जो है राष्ट्रपति या राज्यपाल के होते हैं, ठीक है। जैसा कि हमने बताया जो प्रशासनिक होता है एग्जीक्यूटिव, उसमें जो सर्वोच्च सर्वोच्च अधिकारी होगा उसका होगा, और जो सांविधिक मतलब की अगर होगा उसमें दोस्तों है राष्ट्रपति या राज्यपाल का होता है हस्ताक्षर। तो ये मेनली जो है मेनली इसमें दोनों में अंतर होता है। और अगर हम इसके प्रारूप की बात करें तो देखिए पहले हम विभाग लिखेंगे, किस विभाग का से जो है वो जारी हुआ है, और अनुभाग उनका लिखेंगे, फिर संख्या और दिनांक और स्थान, फिर विज्ञप्ति लिखेंगे कि किसके सम, किसके संबंधित है, जैसा कि आपका स्थानांतरण है या पदोन्नति हुआ है तो वो जो है यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा। अगर मान लीजिए कोई चीज़ ऐसी है, जैसे मान लीजिए कोई जिला अधिकारी हैं और जो ग्राम पंचायत हैं उनसे मेनली जो है साफ़ सफाई का जो साफ़ सफाई को एक तरीके से सुनिश्चित करने के लिए ऐसा कोई अधिसूचना जारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप अन्य लिख देंगे, ठीक है। वहाँ पर आपको जैसा पदोन्नति वगैरह लिखने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि वो उस संदर्भ में नहीं, तो जिस संदर्भ में विज्ञप्ति जारी की जाती है वहाँ पर ये चीज़ आपको मेंशन करना होता है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना होगा एतद् द्वारा सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि मतलब जो भी आपका आदेश है, ठीक है, जो भी आपको मतलब जो अधिकारी होते हैं वो लिखते हैं।
और फिर दोस्तों यहाँ पर आज्ञा से जिसको आप भेज रहे हैं, ठीक है, उनका हस्ताक्षर, नाम और पद, ये जो है मेनली मेंशन किए, मतलब माफ़ करिएगा यहाँ पर आप अपना लिखेंगे, ठीक है, और मतलब जिस जिसको आप दे रहे हैं, ठीक है, जिसको प्रेषित का इस तरीके से। और उसके बाद यहाँ पर जो है प्रतिलिपि निम्न को आवश्यक हेतु प्रेषित, जैसे संपादक नम, मान लीजिए कोई ऐसे विज्ञप्ति है कहीं, मतलब ऐसा पद खाली है तो मतलब आपको जितने समाचार पत्र हैं उनमें भेजना है, या फिर कोई अधिकारी अनुभाग या अभिलेखागार को मतलब जब जो कि सरकारी गजट में प्रस्तुत करना है, उसमें प्रिंट कराना है, तो वो आपको इस प्रकार लिखना होगा। फिर जो भी मतलब जो जिसको आप भेज रहे हैं वहाँ पर उनका हस्ताक्षर, नाम और पदनाम जो है आपको लिखना होगा। अब दोस्तों जो है हम विज्ञप्ति और कार्यालय आदेश सर्कुलर में और विज्ञप्ति और जो आपका अधिसूचना है उसमें क्या अंतर होता है ये हम देखते हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा परीक्षाओं में पूछे हैं, जैसे पीसीएस Mains और RO ARO Mains में इन दोनों में अंतर भी पूछ लेते हैं। तो अगर हम अंतर की बात करें तो उद्गम कहाँ से इसकी शुरुआत होती है, ठीक है, तो दोस्तों ये सर्वोच्च प्राधिकारी से, जैसा कि हमने देखा जो विज्ञप्ति है वो हमेशा जो सर्वोच्च प्राधिकारी है, ठीक है, उससे होती है। जैसा हमने बताया उसमें आपका मतलब या तो आपका जो जिलाधिकारी हैं, या तो जैसे हमने बताया कि अगर आपका वो स्टैट्यूटरी आपका विज्ञप्ति है तो वो गवर्नर या जो प्रेसिडेंट है वहाँ से जारी होती है। और ये दोस्तों जो आपका कार्यालय आदेश है ये हमेशा उच्च प्राधिकारी से होती है, ठीक है, मतलब किसी भी आ, मतलब जैसे जो सीनियर है जूनियर है वहाँ से हो सकती है, ठीक है। और अगर हम संचालन की बात करें कैसे ट्रांसमिट होता है तो ऊपर से नीचे होता है, ये हमेशा जो है एक तरीके से एक आयामी होता है हमेशा। जो हायर अथॉरिटी होती है, जो हायर ऑफिशियल्स होते हैं वो अपने लोअर ऑफिशियल्स को या फिर कोई समाचार पत्र को भेज रहे हैं तो ये हमेशा ऊपर से नीचे होता है, मतलब टॉप टू बॉटम होता है, एक आयामी होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है। और मतलब ये उसी प्रकार जो कार्यालय आदेश है दोस्तों सेम वैसा ही होता है, ठीक है, इसमें दोनों में कोई ये समानता है कह सकते हैं, इसमें कोई अंतर नहीं है। और अगर हम उद्देश्य की बात करें क्या उद्देश्य होता है, तो सूचनार्थ के लिए कोई सूचना अगर जारी करनी होती है, जैसा कि हमने देखा अभी कि कोई जैसे आपका पदोन्नति है या फिर कोई रिक्तियाँ हैं खाली हैं तो वहाँ पे होता है। और कार्यालय आदेश जो है जो मेनली दोस्तों अनिवार्यता अनुपालन कर, करना होता है, मतलब कोई आ, क्या कहते हैं कि अनुप मतलब किसी चीज़ का पालन करना है, ठीक है, तो वो जो है मेनली आपका कार्यालय आदेश से होता है, ये मतलब मेनली इसका एम होता है। और अगर हम प्रभाव की बात करें तो जो विज्ञप्ति है वो सर्वसाधारण तक होती है, ठीक है, और जो मतलब सभी के लिए समान होती है। और जो कार्यालय आदेश है वो जो है अधीनस्थों पर होता है, मतलब जो सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स होते हैं उन पे होता है, ये सर्वसाधारण पे नहीं होती, मतलब जनमानस पे नहीं होती है। और अगर हम वाद स्थिति की बात करें तो उल्लंघन क्या होता है, अगर मान लीजिए इसका उल्लंघन होता है विज्ञप्ति का, तो जो है इस दशा में किसी भी पक्ष द्वारा वाद योग्य, ठीक है। और सामान्यतः वाद योग्य जो है इसमें अगर हम बात करते हैं कार्यालय कार्यालय आदेश में कि किंतु सेवा नियमावली में असंगत होने, मानहानि की क्षतिकरित करने इत्यादि की दशा में वाद, ठीक है। मतलब अगर इसका अनुपालन नहीं होता है तो मतलब एक तरीके से इसमें आप जैसे कार्यालय आदेश में जो है क्या होता है कि मतलब चीज़ें मतलब हो सकती हैं, ठीक है। मतलब ये जो है एक तरीके से अगर हम बात करें तो इसको आपको पालन करना होता है कार्यालय आदेश को, लेकिन विज्ञप्ति का मतलब क्या कह सकते हैं कि आप उस पर जो है एक तरीके से क्लेम कर सकते हैं कि ये चीज़ें थी। जैसे मान लीजिए कि आप कोई पद निकाले हैं लेकिन उतने पद भरे नहीं गए हैं, तो आप उस पर जो है एक तरीके से क्लेम कर सकते हैं, आप उसमें हाई कोर्ट में कोर्ट में जा सकते हैं। लेकिन जो आपका जो आपका ये है कार्यालय आदेश है, इसमें आप कोर्ट में नहीं जा सकते, इसमें आप चैलेंज नहीं कर सकते हैं, वो आपको पालन करना ही करना होता है, ठीक है। और अगर हम दृष्टिकोण की बात करें तो दृष्टिकोण देखिए दोस्तों दोनों में क्या है कि ये शासकीय जन दायित्व का है और ये अनुशासनात्मक होता है, डिसिप्लिनरी होता है, और ये मेनली जो है गवर्नमेंट नोटिफिकेशन टाइप का होता है, मतलब जो लोगों के प्रति जो जिम्मेदारी है सरकार की या फिर कोई विभाग की, वो मेनली होता है, ये दृष्टिकोण होता है मेनली इसका, ठीक है। और अगर दंड की प्रकृति देखें तो सामान्यतः अदंड अदंडात्मक होता है और उल्लंघन की दशा में अनिवार्यतः दंडनीय होता है। मतलब जैसे ये जो है अगर मान लीजिए नहीं होता है किसी समय पे तो उसमें कोई मतलब आपको दंड नहीं मिलेगा, कोई आपको पनिशमेंट नहीं है। लेकिन अगर आपका उसी प्रकार पे अगर कार्यालय आदेश अगर आप सही से नहीं पालन कर रहे हैं तो आप पे मतलब दंड लग सकता है, कोई जुर्माना लग सकता है, ठीक है। जैसे कि कोई भी चीज़ है अगर आप उसका अनुपालन नहीं कर रहे हैं तो उस पर आपका दंड लग सकता है। ये कार्यालय आदेश में है, ये विज्ञप्ति में ऐसा नहीं होता है। और अगर दंडादेश की बात करें दोस्तों ये न्यायालय के द्वारा होता है, ये जो है न्यायालय ही जो है जारी कर सकता है। कोई भी अगर मान लीजिए आप चैलेंज कर रहे हैं और उसमें मान लीजिए ऐसा कुछ होता है तो ये जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट है वो तय करेगा, वो जो है पनिशमेंट तय करेगा किसी भी विभाग की, कितना आपको मान लीजिए कोई कंपेंसेशन या क्षतिपूर्ति देना है, कोई भी ऐसा मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, कोई भी ऐसा चीज़ है जिससे किसी भी जनमानस को आहत हुआ है, तो आपको जितना कंपेंसेशन होगा ये का मतलब न्यायालय तय करेगा, ना कि कोई अधिकारी। और उसी स्थान पर जो कार्यालय आदेश है जो जारी करता है वही तय करता है कि कितना दंड लगाना है, कितना पनिशमेंट लगाना है, एक साल होगा। जैसे कहते हैं मान लीजिए आपका जो है ट्रांसफ़र हो गया, आप नहीं गए, ठीक है, तो आप पे जो कार्यवाही होगी जैसे तीन महीने का आपको टर्मिनेशन लेटर दे दिया जाएगा, मतलब आपको सस्पेंड कर दिया जाएगा, तो इस प्रकार होता है। और प्रकाशन की बात करें दोस्तों तो ये गजट में अनिवार्य रूप से होता है, मतलब गजट जो सरकारी गजट होता है उसमें विज्ञप्ति को अनिवार्य रूप से प्रकाशित करना होता है। और उस प्रकार के जो ये सामान्यतः मतलब जो ये आपका कार्यालय आदेश है ये जो है सामान्यतः मतलब इसको अप्रकाशित होता है, मतलब परंतु जो है विशिष्ट शासनादेशों में मतलब इसको जो है जारी किया जाता है। तो ये गजट में अनिवार्य रूप से कह सकते हैं कि जारी करना आवश्यक नहीं है। तो ये हमने जो है कुछ पांच प्रकार के पत्रों को देखा है दोस्तों। तो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा। और इसके बाद से जो इसका प्रारूप दोस्तों है, प्रारूप आप जरूर देख लीजिएगा, प्रारूप जो है बिल्कुल सही लिखिएगा तो इसमें आपको मतलब जो नंबर होता है वो सही मिलता है। बाकी अंतर वगैरह भी थोड़ा बहुत आप देख लेंगे तो आप बिल्कुल लिख लेंगे। तो मुझे लगता है आपको ये बिल्कुल समझ में आ गया होगा। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, वहाँ पे आपके डाउट को दूर किया जा सकता है। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।